Hello friends, take out your workbook and open worksheet 24 of unit 8, page number 112 Today we will read exercise about pronouns and prepositions and connectors यह दो last worksheet है आपकी, तो यह मैं आपको समझा रही हूँ और आपने exercise करनी है इसकी तो फर्स देखिए, correct pronoun, pronoun feel करने हैं, pronoun कौन से होते हैं, जो noun की जगह पर use होते हैं he, she, I, we, they, जो आपने unit 7 में की हैं, तो देखिए, my name is joy, मेरा नाम जोई है तो यह myself कितरा ही है, आप अपना नाम बताते हो ना पहले, dash am 8 years old तो आप अपने बारे में बता रहे हो, तो क्या आएगा, I, I am 8 years old my mother's name is Sunita, अब मेरी mother का नेम सुनीता है, अब मदर के लिए बता रहे है तो क्या आएगा, she is a pilot, जैसे लिखते हो ना, my father is a doctor, ठीक है, she is a pilot अब मदर के लिए बता रहे है, तो यहाँ पर क्या आएगा, she works hard and enjoys flying airplanes next, देखे, my father's name is Anil, अब फादर का नेम बता रहे है, Anil, अब फादर के बारे में बता रहे है, dash he is an architect he is an architect, he is an architect, फादर के लिए बता रहे है, mail हो गया, तो यहाँ पर क्या जाएगा, he is an architect, he designs buildings and huge structures, ठीक है, अब इसमें आप ऐसे ही आपने stanza read करना है, और correct pronoun feel करना है, we आएगा, they आएगा, I, he, she, okay, second देखे, correct option दी हुए है, इसमें, आपके लिए इसी है, he or she में से, अब कि मेराज, likes to eat carrot, मेराज जो है वो, बॉइ का नेम है, तो बॉइ के लिए क्या आता है, he, निधी and Shweta are sisters, निधी और Shweta sisters है, तो निधी और Shweta में आप तो नहीं हो, ठीक है, तो वी पताया था, मैंने कि अगर इसमें आप भी हो, और आपके friends भी है, और भी कोई है, तो वी लेकिन आप किसी और के बारे में बात कर रहे हो, ज्यादा के बारे में, तो क्या आएगा, दे, ओके, I won the first prize, मुझे first prize मिला, तो मैं बहुत कुछ था, तो यहाँ पर क्या आजाएगा, I, ऐसी आपने correct pronoun जो है, वो feel करने है, ओके, next है, prepositions and connectors, अभी आपने unit 8 में ही revise के है, prep यह options given आपको, are you coming to party dash Saturday, क्या तुम Saturday आगया ना, तो मैंने पताया था आपको, day और date के लिए, जो है वो, क्या आता है, own, okay, own, time के लिए क्या आता है, fixed time के लिए, at, ठीक है, तो ऐसे आपने जो है वो, यह exercise करने है, first part, and second part है, characters का, जो दो sentences को, join करते है, and, but, or, तीनों में से, and means, or, but means, प्रंतु, or means, yeah, दोनों में से कुछ चूज करना हो, देखे, रोहन, it's sweet, रोहन, sweet है, मतलब, प्यारा बच्चा है, dash, very naughty, but, बहुत शिरारती है, ऐसी बोलेगे न, प्रंतु, बहुत शिरारती है, रोहन, sweet है, अच्छा है, पर पास हो गया, पर मेरा दोस्त, मेरा भाई, पर मेरा भाई भाई, ब्रदर फेल, मेरा भाई फेल हो गया, इसे भी दोनों अलग-अलग अज़िए है, एक तो पास हो गया, एक फेल हो गया, तो दोनों अलग-अलग अपोजित है, तो उसके लिए क्या आएगा, but, okay, I have a red dress, dash a मेरे पास एक राड ड्रेस भी है और एक राड हैट भी है तो यहां क्या आ जाएगा एंट तो ऐसे ही हमने आपने यह फरक्षी 24 और 25 की एक्सराइज अपने आप समझ के करने हैं ओकी थैंक्यू